हेलो दोस्तों, तो इस वीडियो में हम जिस वेब सीरीज़ को एक्सप्लेन करेंगे इस सीरीज़ का नाम है छापा, जो कि प्राइम शॉर्ट्स के प्लेटफॉर्म पे रिलीज़ हुई थी। सीरीज़ की स्टार्टिंग होती है और हम अमन और काजल को देखते हैं जो कि कार में एक सुनसान जगह पे हैं, जहां दोनों एक दूसरे के करीब आते हैं। जैसे ही ये करीब आते हैं वहाँ एक गाड़ी आ जाती है जिसमें से एक कांस्टेबल की वर्दी पहना बंदा बाहर निकलता है। इस बंदे का नाम है रवि, जो कि अमन से कार का शीशा नीचे करने को कहते हैं, लेकिन अमन वहां से कार को भगा लेता है। जिसके बाद काजल अमन को एक होटल का एड्रेस बताती है और कहती है कि उसकी फ्रेंड उस होटल में जाती रहती है। यहाँ पहुँच के दोनों बिना आईडी दिए एक रूम बुक करते हैं और अपना अधूरा काम जो गाड़ी में करना रह गया था उसको करते हैं। इसके बाद डोर नॉक होता है और हम उसी कांस्टेबल रवि और उसके साथ मधु और इनके एक हेड को देखते हैं, जो कि इन्हें बिना आईडी कार्ड रूम बुक करने का कारण पूछते हैं, लेकिन अमन कहता है कि वो दोनों अबव एटीन हैं। मधु को रवि और इनका हेड होटल के दूसरे कमरों की तलाशी लेने की बात करते हैं, जिसके बाद काजल मधु को कुछ पैसे देकर भागने की परमिशन लेती है। मधु पहले तो मना करती है, लेकिन बाद में वो मान जाती है। काजल और अमन अपनी गाड़ी तक पहुंचते ही हैं कि अमन को याद आता है कि गाड़ी की चाबी तो उसके पास है ही नहीं और वो होटल में ही। रवि और इनका हेड इनको वापस पकड़ लेते हैं और वापस होटल में ले जाते हैं। मधु को इनका हेड अलग रूम में ले जाता है और अमन और काजल को भगाने की सज़ा देता है, और वो सज़ा क्या है ये आपको सीरीज़ को देखने के बाद ही पता चलेगा। वहीं रवि अमन को बाहर लेकर जाता है, जहां वो सारी बात सेटल करने का पच्चीस हज़ार लेता है और अंदर आकर कहता है कि पाँच लाख में मामला जो है वो सेटल हो गया है, लेकिन अमन कहता है कि उसके पास पाँच लाख नहीं है और फिर वो ढाई लाख पे मान जाता है। तभी वहाँ पुलिस का सायरन बजता है और मधु डर जाती है। एक्चुअल में ये तीनों असली पुलिस वाले नहीं होते हैं, लेकिन रवि और इनका जो हेड है वो पूरे मामले को संभाल लेते हैं। फिर अमन के साथ रवि जो है वो बाहर ए टी एम से पैसे विड्रॉ करवाने के लिए जाता है और काजल को इनका जो हेड है वो अलग रूम में ले जाता है और ये कहता है कि वो उसका बयान लेना चाहता है। कुछ टाइम बाद अमन आता है और मधु को अकेला देखकर काजल का पूछता है। काजल दूसरे रूम से बाहर आती है और बताती है कि वो ठीक है और उसके साथ कुछ भी गलत नहीं हुआ है। ढाई लाख मिलने के बाद अमन को और काजल को छोड़ दिया जाता है। काजल अमन से कहती है कि वो अब उससे दोबारा नहीं मिलेगी, जिसके बाद हम काजल को रवि और उसके हेड के पास देखते हैं। एक्चुअल में ये काजल भी जो है वो इसी गैंग का हिस्सा होती है, जो कि अलग अलग लड़कों को फंसाती है और उस होटल में लेकर जाती है। रवि काजल को उसका हिस्सा देने के लिए पैसे लेने जाता है और देखता है कि वहाँ पैसे भी नहीं है और मधु भी वहाँ से गायब है। सीरीज़ के लास्ट में हम मधु को अमन के साथ देखते हैं, क्योंकि मधु अब अमन के साथ मिल जाती है। वो इस गैंग के हेड से प्यार करती थी, लेकिन उसको वहाँ से धोखा मिलता है और सीरीज़ यहीं पे ख़त्म हो जाती है। ये सीरीज़ के टोटल तीन एपिसोड हैं, जो कि टोटल एक घंटे की टाइम ड्यूरेशन के हैं। आप इस सीरीज़ को देख सकते हैं प्राइम शॉर्ट्स के प्लेटफॉर्म पे। और ऐसी ही और वेब सीरीज़ की अपडेट्स, रिव्यू और एक्सप्लेनेशन के लिए हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब कर सकते हैं।